अस्लाम लेकुम दियर स्टुडेंट्स कैसे हैं आप सब मैं नेम इस रायान मलेक और आम हेर तुछ यू फेजेक्स क्लास नाइंथ आज हम स्टडी करेंगे चाप्टर नंबर वन का टॉपिक 1.6 का सब टॉपिक स्टॉपवज और मैयरिंग सालंडर तो आई यह चलते हैं बोर्ड की तरफ तॉपिक नंबर 1.6 आज हम इसका सब टॉपिक पढ़ेंगे ताट इस स्टॉपवज स्टॉपवज आपने कहीं देखी है जी तो नॉर्मली प्लेग्राउंड में यह सर अम्पायर्स के हाथ में होती है स्टॉपवज ठीक है जैसे कि आपके आप पिक्चर में देख सकते हैं कि यह एक मेकानिकल स्टॉपवज है और आप एक और पिक्चर में देख सकते हैं यह एक डिजिटल स्टॉपवज है So, stopwatch जो है basically इसको हम किस purpose के लिए इसको हम किसी भी event का time interval मालूम करने के लिए find करते हैं Okay, like जब आप running कर रहे होते हैं, तो running में भी start से end तक का वो जो time interval आप find out करते हैं उस time interval को find out करने के लिए भी आप stopwatch का इस्तामाल करते हैं So, we can say that stopwatch it is used to measure, it is used to measure the time interval of an event तो किसी भी event का time interval मालूम करने के लिए आप stopwatch का इस्तामाल करते हैं अब stopwatch जो है basically आपर दो types की होती है The first one is mechanical stopwatch and second one is digital stopwatch अब अगर हम mechanical stopwatch की बात करें, तो mechanical stopwatch जो है वो minimum time interval जो find out कर सकता है, that is 0.1 second So, we can say that it can measure minimum time interval of 0.1 second तो 0.1 second जो है basically इसका क्या हो जाएगा, least count हो जाएगा Similarly, अगर हम digital stopwatch की बात करें, तो digital stopwatch जो है कि 0.01 second तक measure कर सकता है So, we can say it can measure minimum time interval of 0.01 second, clear? तो इसे हम इतना time interval जो है वो हम find out कर सकते हैं, तो 0.01 second जो है वो इसका क्या हो जाएगा, least count हो जाएगा, clear? तो यह थी इसकी दो types, अब हम पढ़ते हैं कि how to use a stopwatch, कि stopwatch को हम किस तरहां से इस्तामाल कर सकते हैं So, mechanical stopwatch has a knob that is used to wind the spring that powers the watch तो mechanical stopwatch में एक knob होती है, जैसे कि आप mechanical stopwatch यहाँ देख सकते हैं, आपको इसके ओपर एक knob नजर आ रही है, तो knob जो है यह basically power देता है उस stopwatch को move करने के लिए, उस stopwatch को start करने के लिए, similarly इसी ही knob से आप इसको stop भी कर सकते हैं और इसी ही knob से आप इसको reset भी कर सकते हैं, clear? अब हम next board पर चलते हैं कि यह किस तरहां से start, stop और reset होता है, so अब अगर इस knob को हम first press करें, तो first press करने से क्या होगा, कि आपकी जो stopwatch है वो start हो जाएगी, ओके, and again जब second press करेंगे, तो second press करने से क्या होगा, वो stopwatch आपकी stop हो जाएगी, रुख जाएगी, और वो जिस point पर आ down कर सकते हैं, तो इस तरहां से आप किसी भी event का जो time interval है, वो आप मयर कर सकते हैं, अब अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी stopwatch को दुबारा से zero पर लेकर आजाएं, मत means कि reset कर लें, तो reset करने के लिए again हम third press करेंगे, तो आपकी stopwatch जो है, वो reset हो जाएगी, zero पर, दुबारा से वो zero पर आजाएगी, again से फिर आप दुबारा से जब प्रेस करेंगे, फिर वो start, again stop and then again reset, तो इस तरहां से जो है, वो stopwatch work करती है, और अब अगर हम digital stopwatch की बात करें, तो digital stopwatch have start, stop button and reset button, तो digital stopwatch जैसे का आप यहां देख सकते हैं, इसके उपर दो दुबारा के buttons होते हैं, और again उसी button को press करने से आप stop भी कर सकते हैं, similarly एक दूसरा button जो है, उसको press करने से क्या होता है, कि आपकी जो stopwatch है, वो दुबारा से reset हो जाती है, और दुबारा से उसी initially zero पे वो आ जाती है, clear, तो यह है stopwatch, जिसका हमने पढ़ा कि इसकी दो types होती है, that is mechanical stopwatch and digital stopwatch, हमने इसकी least count discuss किए, एक mechanical stopwatch का जो least count है, that is 0.1 second and diesel stopwatch का जो least count है, that is 0.01 second, similarly हमने इनका method पढ़ा कि हम किस दास इसको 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 इस्तामाल कर सकते हैं, तो I hope आपको stopwatch का concept clear हो गया होगा, अब हम आगे पढ़ते हैं, that is measuring cylinder, तो measuring cylinder जो है, यह basically क्या है, इसमें आप किसी भी liquid का volume find out कर सकते हैं, या आप किसी भी irregular shape, solid का आप volume find out कर सकते हैं, सबसे पहले हम इसकी construction discuss कर लते हैं, तो मईया इस cylinder जो है, यह glass यह transparent plastic cylinder का बना होता है, और इसके इलावा, इसके उपर जो है, scale mention होता है, जिसके उपर readings जो है, वो milliliters में mention होती हैं, और यह different capacities का होता है, जैसा कि मैंने यह mention किया कि यह 100 ml से 2500 ml तक का available होता है, और इसके इलावा हम इससे क्या चीज़ मेर करते हैं, that is volume of liquid, तो आप किसी भी liquid का volume मेर कर सकते हैं, and similarly volume of powdered substance, और जो powdered substance होते हैं, आप उनका भी volume मेर कर सकते हैं, and similarly volume of an irregular shape, solid insoluble, insoluble मैंने यहाँ पर क्यों कहा, क्योंकि जब आप किसी irregular shape का volume मेर कर रहे होते है तो आप ने उसको पानी में डालना होता है, तो अब अगर वो solid insoluble होगा, तब ही आप उस solid shape का volume मेर कर सकते हैं, और अगर वो उसमें dissolve हो जाता है, तो आप उस solid shape का volume मेर नहीं कर सकते हैं, clear? अब हम next board पर discuss करते हैं, कि हम इसको किस तरहां से इस्तामाल कर सकते हैं, So now, how to use measuring cylinder, अब यहाँ पर आपको एक measuring cylinder नजर आ रहा है, जिस पर मैंने जैसे कहा कि यह glass और plastic का बना होता है, और इसके उपर एक scale mention होता है, जिसके उपर readings जो है, वो milliliters में mention है, आप देख सकते हैं, मैंने इसको यहाँ पर complete raw नहीं किया, जैसा कि यहाँ पर 0, 10 milliliters, 20 milliliters and then so on, up to 200 milliliters, तो अब 200 milliliters तक जो है वो आप इस cylinder में आप किसी भी चीज़ का liquid का या irregular shape solid का आप volume मेयर कर सकते हैं, Now, let's suppose कि मैं किसी liquid का volume मेयर कर रहा हूँ, जैसे कि आपको नजर आ रहा है कि इस cylinder में, यह liquid जो है, blue lines जो है, यह liquid को show कर रही है, तो यहाँ तक सारा जो liquid है, वो यहाँ पर मौझूद है, अब मैंने यहाँ पर reading मेयर करनी है कि कितना volume है इस liquid का, So, आपको इस measuring cylinder के उपर different lines नजर आ रही है, Similarly, इस जगा पर भी एक line होगी, इस line को यहाँ पर हम कहते हैं, meniscus, ओके, So, अब जब आपने देखना है, जब आप इस reading को note कर रहे होंगे, तो आपका जो eye contact है, वो exact meniscus के सामने होना चाहिए, आप, ओके, आपका जो eye contact है, वो exact meniscus के सामने होगा, तब ही आप exact reading note down कर सकते हैं, अगर let's suppose के आपका जो eye contact है, वो below है, ठीक है, उससे क्या होगा, कि हम जो reading note down कर रहे होंगे, वो भी उस meniscus से, नीचे वाली reading जो है, वो शायद हम note कर रहे होंगे, that's why, ये method जो है, ये क्या है, गलत है, अगर हम इस meniscus से उपर की तरफ कही महियर कर रहे हैं, हमारा eye contact अगर उपर होगा, ठीक है, तो आप reading भी जो है, वो इस meniscus से अबव वाली reading होगी, आप गलती से वो note down कर लेंगे, that's why, ये तरीका भी गलत है, तो हमें महियर करने के लिए ये जरूरी है, कि आपका जो eye contact है वो exactly इस meniscus के बिलकुल सामने होना चाहिए, तब ही आप exact reading not down कर सकते हैं, तो ये था volume of liquid को महियर करने का तरीका, अब हम discuss करते हैं, कि अब आपने एक irregular shape, solid को महियर करना है, कि इसका volume कितना है, तो हम करेंगे क्या, कि हम सबसे पहले liquid लेंगे, cylinder में, और हम liquid लेने के बाद, हम इस liquid की reading not down कर लेंगे, let's suppose कि ये जगा इसकी, यहाँ पर इसकी reading आ रही है, तो मैं कहता हूँ, volume initial, तो मैंने, let's suppose, एक initial volume मैंने not down कर लिया, that is 100 ml, ओके, अब वो irregular shape, जिसका मैंने volume मगियर करना है, अब मैं उसको cylinder में डाल दूँगा, अब जैसे ही, कोई solid shape जब इस cylinder में जाएगी, तो आपका जो water का level है, वो थोड़ा सा उपर आ जाएगा, okay, so example, कि water का level जो है, वो उपर आ गया, यहाँ तक, और मैंने इसमें वो solid जो stone था, या जो पत्थर था, मैंने वो इसमें यहाँ पर ऐसे डाल दिया था, वो पानी के अंदर आ जाएगा, और bottom में, okay, so अब होगा क्या, कि पानी का level जब अबव हो जाएगा, तो again, इस जगा पर हम एक और reading note डाउन कर लेंगे, and this is final volume, VF, now let's suppose, यह final volume जो है, यह आपका आ जाएगा, 120 ml, So, अब हम करेंगे क्या, हम उस solid का volume find out करने के लिए, हम final volume को minus करेंगे, initial volume के साथ, So, final volume is 120, minus initial volume is 100, जब minus करेंगे, तो आपके पास 20 ml आ जाएगा, this is the volume of that solid irregular shape stone, Okay, तो इस तरहां से, हम किसी भी irregular shape का volume हम मयर कर सकते हैं, अब आप note करें, कि यहाँ पर मैंने, इस cylinder के अंदर पानी मैंने add up नहीं किया, लेकिन पानी, खुद बखुद थोड़ा सा उपर हो गया, जब मैंने इसमें stone को add किया था, तो actually जो पानी उपर हुआ है, वो किस की वज़ा से हुआ है, वो उस stone की वज़ा से हुआ है, मकी वज़ा से हुआ है।